गुरुरु प्यारी साथ संगजी पाईसा पाई वीर सिंग्जी दि लिखी, गुर्बानी व्याख्या, वार गुजरी महला पञ्जवा, पौडी नौमी, मूल है, सलोक महला पञ्जवा, नदी तरंदड़ी मेंडा खोज न खुमबे, मंज मुहबबत तेरी, तौंसे चरणी मेंडा हीडा सीतम, हर नानक तुलहा बेडी, अर्थ है, मैं नदी तर्दी दा, मेरा पैर हेठा नी खुबदा, क्योंके मेरे मन विच तेरी मुहबबत है, हाँ, तेंपती दे चरना नाल मेरा दिल सीता गया है, एउं, हे हरी, तौ मैं नानक तुलहा, तौ मेरी बेडी बन गया है, इस दा पाव अर्थ है, नदी तो पाव संसार है, खोज तो मुराद, बुद्धी या मन रुपी पैर है, संसार दा तलवा चिकड है, मो, मेरे मन विच जो तेरा प्रेम है, उस अंसार रुपी चिकड विच मेरे पैर निखु बन देंदा, मैं इस प्रेम करके नदी नू तरदियां ही लंग रही हां, होन दूजी तुक विच प्रेम दी सबलता लेंदे हन, के जद हिर्दा तेरे नाल सीताई गया, प्रेम नाल अटुट विछोड़े वाला हो गया, तद बहुलियां मार के तरंदी भी लोड़ना रही, ओ हिड़ा सीतम वाली परबल प्रेम अवस्था पहला तुलहा हो गई, फिर होर परबलता वद्दी तां बेड़ी बन गई, आपना यतन ना रहा, ओ बेड़ी वांगू सानू आप पे तारी लई जा रही है, ए अर्थ है तरंदडी दा किरिया विच के मैं तर्दी होई नू दूसरा अर्थ है, जे तरंदडी नू नदी दा विशेशन लाईए, तां एउ बन दा है, कि नदी ऐसी है, जिस तो तर के पार हो सकी दा है, पैर तले नहीं लग दे, जो पानी विचों तुर के पार हो सकी है, इस हालत विच तेरी मुहबत करके तेरे नाल हिर देदा अ नहीं पार हो रहे हैं, दो आदा पाव एक को है कि संसारू पी नदीनू तेरे प्रेम दे आश्रतो के और कोई यतन कीते बिना केवल प्रेम करके तेरे परने पै होई तेरे नाल सीते पार हो रहे हैं, महला पंजवा, जिना दे संद्ड़ियां दुर्मत वंजे मितर सेही होंटू डेंदी जग सबाया जननानक विरले केई, अर्थ जिना दे दर्शन कर देयां मेरी खोटी बुद्धी दूरो जांदी है, ओई साड़े मितर हन, मैं उना नू सारे जगत वे तून देयां, पर ओ जन हेनानक कोई विरले ही मिल देयां, पावर्थ है, गुर्मु पुर्खांदे मिलें, खोटी बुद्धी नाश होंदी है, एक गुर्मुख में लाबदा फल होंदा है, उननू सच्चे ते असली मितर समझना चाहिए, पर अदासी वाली गल एह है कि ओ बहुत कट हैं, हैन विरले नाई कणें, फैल फकड संसार, कोट मदे को विरला सेवक होर सगले ब्योहारी सास सासते आईये, जां आपे होए धयाल तां पागत संग पाईये, अर्थ, तेरे आं पागतानू वेख्यां, हे मालक वाहिगरू, तु याद आंदा हैं, साथ संग विच वसे आ, मन दी मैल कटीन दी है, वाहिगरू दे दास्दा दस्या, नाम जब के, जनम मरंदा डर दू देन देहन, ते सारे काम आदिक वेरी लुक जान देहन, संत उस प्रभून अल प्रेम लुआ देन देहन, जिस दी तारी होई सारी स्रिष्टी है, परंतु जिस दा आपना टिकाना, उच्चे तु उच्चा है, अगम है ते अपार है, उसनु हाथ जोड के रात दिने हर स्व पास विचते आईये, उचद आपे दे आलू उंदा है, तां पागतान दी संगत परापतून दी है, पावर्थ है, पागतान या संतान दे सत्संग दे लाबदसें हन, पावर्थ सुगम है, आसान है, व्याख्या, देते आयये दे गुण पिछली पोडी विच कते सन, हुन पुर्माँदे हन के ओदैते आउना सत्संग विचों परापत उन्दा है। प्रबु सेद विच रखदा है। गोया पिछला मजमून जारी है। दूसरा सलोक जो उपर विदमान है। उस विच एहो दुर्मत मौमाया दे प्रेम दी दूर करन वाले संत दे संग दी मंग है। पर ओ विरले हन। सानु खबरदार कीता है कि संबल के पर्ख के नियो लाउना। पहले सलोक विच संतां दे लवाए प्रबु प्रेम दी मेमा है कि उपार उतारन हार हन। निरुकत तरंदड़ी तों पाव है तरदी होईदा नदी तारू है या तर के पार हो सकीदा है जिस तूं या तुर के पार नहीं हो सकीदा जिस विच हूं। खोज तों पाव है पैर मंज तों पाव है विच याने मन विच। सीतम तो पाव है, मैं सीता है, मेरा मन सीता गया है तुलहा दा अर्थ है, नदी पार करने दा हलका समान जो लकड़ी कास फूसादी दा उन्दा है तुलहा बेडी इकठा मुहावरे दा वाक है, जिमें कई दा है, जल पानी चछको वुठिया यने वसिया शबद जप तो पाव है, शबद जपने वाला जपींदा है नाम, इसकर के अर्थ है, नाम जब के दूसरा अर्थ है शबद जपदा, उब देश कमाई भी पाव लेंदे हैं दूत तो पाव है, काम, क्रोदादी, विकार जो वेरी हैं अगमदा मतलब है, मन दी गमता तो परे अपारिया जो पार तो रहत है, बेंत है वाहिगरू जी का खालसा, वाहिगरू जी की साथ